अरे यार अभी मुझे जाके देखना पड़ेगा कि ऑगी क्या कर रहा है। अरे वो तो स्विंग कर रहा है यार, एक मिनट रुको। हे ऑगी, ये तुम कर क्या रहे हो? अरे यार शिनचैन, देख नहीं रहे हो क्या कितनी गर्मी है। अरे तुम भी क्या मजाक करते हो, जल्दी से बाहर आओ और मुझे बताओ तुमने मुझे यहाँ क्यों बुलाया। अरे पता है, मुझे ये पता चल गया है कि सायरन हेड को हम लोग कैसे हरा सकते हैं। अरे वाह सच में, वैसे सुपर कार का कलर काफ़ी अजीब है। अरे यही तो सीक्रेट है शिनचैन, सायरन हेड को इस कलर से डर लगता है। अरे क्या तुम सच कह रहे हो? अरे हाँ बिल्कुल। तो हम लोग एक ऐसा ही आयरन मैन आर्मर लेने जा रहे हैं, वो भी टोनी स्टार्क से। चलो मैं भी चलूँगा, लेकिन ये मैं चलाऊँगा। हाँ यार बैठो और ये बटन दबा के देखो। अरे वाह क्या गजब ऑटोमेटिक हेडलाइट है, मज़ा आया शिनचैन। वैसे ऑगी एक ऐसी कार मुझे भी चाहिए। चलो ठीक है, अगर दोस्त लोग सब्सक्राइब करके लाइक कर देंगे तो मैं तुम्हें दिलवा दूंगा। चलो ठीक है दोस्तों, आप ये काम जल्दी से कर दीजिए ताकि ऑगी मुझे ऐसी सुपर कार दे दे। वैसे ये बताओ अभी हम लोग वहाँ पे कैसे जाएंगे, क्योंकि तुमने कहा कि आयरन मैन को वहाँ पे कोई एयर बेस है, वहाँ हम लोग काम करना है। हाँ शिनचैन तुमने सही कहा, पहले हम लोग को यहाँ पे रुकना पड़ेगा और भैया जैक आ रहे हैं अपने स्पेशल हेलीकॉप्टर से। अरे कहाँ वो ऊपर? अरे हाँ ओए मुन्ना मैं बस नीचे उतर रहा हूँ। अरे भैया जैक आप एक बात बताइए, आपने भी अपने हेलीकॉप्टर को इस कलर में क्यों करवा लिया? और क्योंकि आगे के एपिसोड में हम लोग जब मिशन करने जाएंगे ना, तो चाहे हेलीकॉप्टर हो सुपर कार हो, हम लोग के पास कोई टैंक भी आ जाए तो वो इसी कलर में होनी चाहिए ताकि सायरन हेड को पता ना चले और हम लोग अपना मिशन कर ले। और वैसे भी ये कलर उसे पसंद नहीं है इसलिए। ओके भैया जैक जल्दी से आइए नीचे, उसके बाद हम सब चलेंगे। और मना सुपर कार का क्या होगा? मैं एक काम करता हूँ, मैं बॉब को फ़ोन कर देता हूँ, वो आके कार ले जाएगा। तब तक हम लोग चलते हैं इस हेलीकॉप्टर से। और ये आइडिया भी ठीक है, आ जाओ जल्दी से बैठो। वैसे चलाएगा कौन? अरे आप ही चला लीजिए, मैं तो यहाँ पीछे बैठूंगा। दोस्तों आपको पता है मुझे यहाँ बैठने में काफ़ी अच्छा लगता है। मैं तो भैया जैक, अरे भैया आप मुझे बिना लिए कैसे जा सकते हैं? मैं तो यही रह गया था क्या, जल्दी से बैठो। चलिए अब सब लोग तैयार है? और हाँ अब हम लोग को जल्दी चलना चाहिए। वैसे भैया जैक आयरन मैन ने आपसे क्या कहा?
और मुन्ना वो और ऑप्टिमस प्राइम काफ़ी दिन से रिसर्च कर रहे थे,
तो उन्हें एक बात पता चली, जब सायरन हेड कोई भी कार को गायब करता है तो गोल्डन होती है और कोई भी कलर होता है, लेकिन जैसे उसे इस कलर की कार दिखाई देती है वो वहाँ से डर के भाग जाता है। और ये बात जैसे ही ऑप्टिमस प्राइम को पता चली, उसने ये बात आयरन मैन को बता दी। तो आयरन मैन ने सोचा क्यों ना उसी टाइप का आर्मर बनाया जाए, क्योंकि मुन्ना जो आर्मर तुम्हारे पास है, शिनचैन के पास है, मेरे पास है, जैसे कि हल्क बस्टर आर्मर, अगर हम लोग उससे जाएंगे फाइट करें
तो मुन्ना हो सकता है सायरन हेड वहाँ से जाएगा नहीं।
हाँ भैया जैक आप सही कह रहे हैं, लेकिन वो आर्मर आपने कहा कि उसके एयर बेस पे है, तो वहाँ कौन जाएगा? मुन्ना वहाँ सिर्फ एक ही आदमी जा सकता है, या तो तुम चले जाओ या मैं या फिर शिनचैन मुन्ना। अरे भैया जैक प्लीज़ आप मुझे जान दीजिए। अरे नहीं शिनचैन,
क्योंकि वो आर्मर एक्टिवेट नहीं होगा मेरे हिसाब से। उसके बाद हम लोग को वहाँ से एक सुपर प्लेन उड़ा के लेनी पड़ेगी। और हाँ मुन्ना, ये बात तो तूने सही कही, लेकिन अभी तक मुझे आयरन मैन ने दिखा दिया।
अरे यार भैया जैक आप क्या कर रहे हैं, नीचे चले जाएंगे।
और ऐसा कुछ नहीं होगा। अरे भैया मुझे डर लग रहा है, आप वहाँ पे ऐसे क्यों हैं, जल्दी से इधर आ जाइए। चलो ठीक है यार, तुम लोग भी ना क्या करते हो, रुको अच्छा मैं आ रहा हूँ बस। लेकिन यहाँ पे अभी आयरन मैन कहाँ है भाई, रुको मैं एक बार फ़ोन करता हूँ।
अरे वो देखिए आ गया।
हे तुम लोग कैसे हो यार? अच्छा ये बताओ, तुम लोग ने अपना हेलीकॉप्टर इस कलर में क्यों किया? और मुझे लगा कि अब सब कुछ वही होना चाहिए। चलो ठीक है, तो जाने के लिए तैयार हो? और पहले तुम हम लोग का हेलीकॉप्टर देख तो लो, और अगर तुम्हें अच्छा लगे तो रख लो।
अरे
अरे नहीं यार जैक, मुझे हेलीकॉप्टर की क्या ज़रूरत है, मेरे पास तो आयरन मैन का आर्मर है ना। लेकिन फिर भी तुम कह रहे हो तो मैं देखता हूँ। अरे वाह, इसमें एक नहीं दो स्पेशल गन लगी है। और हाँ मैंने कहा था ना, ये काफ़ी अच्छा है। वैसे तुम्हारा नया आर्मर भी मुझे काफ़ी अच्छा लग रहा है। चलो आ जाओ। वैसे वहाँ कौन जाना चाहिए? मेरे हिसाब से तुम ऑगी को भेज दो।
ओके दोस्तों हम लोग यहाँ पे आ गए हैं। अरे क्या आपका नाम ही ऑगी है? हाँ यार मेरा नाम ऑगी है, मुझे टोनी स्टार्क ने भेजा है, जल्दी से मुझे आर्मर बताओ। चलिए कोई बात नहीं, आप ऊपर जाके देख लीजिए, वहाँ आपको आर्मर मिल जाएगा। ओके यार ये भी ना अपने में बात करते रहते हैं, पता नहीं कैसे लोग हैं। चलो हम लोग जल्दी से ऊपर चल कर देखते हैं और पता करते हैं वो आर्मर कहाँ है। लगता है यही वो सीक्रेट रूम है दोस्तों, आ जाइए आप लोग मेरे साथ। अरे यार गजब यार। हेलो भैया जैक, शिनचैन, क्या आप मुझे सुन पा रहे हैं? मुझे आर्मर मिल गया है।
और बना अभी वो एक्टिवेट नहीं होगा, जाके पूछ के उसे कैसे पहने।
ओके भैया जैक। हेलो सर, ज़रा आप ऊपर आएंगे, मुझे वो आर्मर को कैसे यूज़ करे। अरे आप एक काम कीजिए, वहाँ पे एक बटन लगा होगा, बस उसे दबा दीजिए। ओके चलो यार, आइए दोस्तों हम लोग वो आर्मर पहन लेते हैं। अब देखते हैं मैं कैसा लगता हूँ। अरे यार, अरे आप तो बहुत कमाल का लग रहे। अरे सर आपका थैंक यू. वैसे भैया जैक, अब आप एक बात बताइए कि हम लोग को अब क्या करना है?
और मुन्ना, तुम्हें एक सुपर प्लेन का पता करना है, और जैसे वो तुम्हें मिल जाएगा वहाँ से तुम्हें एयरपोर्ट पर आ जाना है। उसके बाद हम बम्बल भी ऑप्टिमस प्राइम वहाँ पहुँच रहे हैं।
चलिए ठीक है। क्या ये वो जेट है?
और मुन्ना ये वो जेट नहीं है, वो जेट काफ़ी अच्छा है और इसी कलर में जिस कलर में आर्मर है।
अच्छा मैं समझ गया हूँ। ओके पहले मुझे पता करना पड़ेगा।
और बना पहले तुम ऊपर आ जाओ और किसी से बात कर लो, उसके बाद तुम्हें पता चलेगा।
चलिए ठीक है भैया जैक, मैं पता करता हूँ।
और मुन्ना जैसे तुम उस जेट में बैठोगे ना, वो जेट अपने आप उड़ने लगेगा, बाकी कंट्रोल तुम्हें करना है।
चलिए यार, मुझे वैसे ज़्यादा उड़ाने भी नहीं आता।
और मुन्ना क्या हुआ, तुम्हें रिमोट मिला?
अरे नहीं भैया जैक, मुझे यहाँ तो कुछ नहीं मिल रहा यार।
और मुन्ना फिर से देखो।
अरे कहाँ यार।
एक मिनट मैं काम करता हूँ, इस प्लेन के उधर से देखता हूँ, काश मिल जाए। आए मना आप बताओ भैया जैक, लगता है यहाँ कोई रिमोट नहीं है। आए मना तुम एक काम करो, वहाँ पे तुम्हें कोई ऑफिसर दिखाई दे रहा है, तुम उनसे बात कर लो। हे सुनिए ऑफिसर, मुझे आयरन मैन ने भेजा यार इस आर्मर के साथ, आप बस मुझे बता दीजिए कि वो उसका रिमोट कहाँ है। चलो यार ठीक है, लगता है मुझे पता करना पड़ेगा। और मना रुको, आयरन मैन आ गया फ़ोन पे। हेलो आयरन मैन, तुम मुझे सुन रहे हो? अरे हाँ ऑगी, क्या बताओ क्या दिक्कत आ गई?
अरे
अरे आयरन मैन, तुमने कहा था तुम्हारे पास एक प्लेन भी है जो बिल्कुल ऐसे आर्मर जैसी दिखती है, क्या वो मुझे दिखाई नहीं दे रही यार, बताओ कहाँ है? अरे ऑगी तुम एक काम करो, बताओ तुम कहाँ हो? अभी मैं हेलीकॉप्टर की तरफ हूँ। चलो ठीक है, वहाँ से तुम नीचे उतर जाओ। अरे नीचे उतरूंगा तो पानी में गिर जाऊंगा। अरे नहीं यार दोस्तों, अरे आयरन मैन रुको एक मिनट, मुझे कुछ दिखाई दे रहा है। हाँ अब तुम वहाँ पे उतरो, तुम्हें एक डब्बा दिखाई दे रहा होगा। हाँ यार दिखाई तो दिया, उस पर कुछ लिखा है? हाँ उस पर एच लिखा होगा। एक मिनट रुको, अरे हाँ मिल गया मुझे। अब तुम्हें वहाँ पे रिमोट मिल जाएगा, उस रिमोट को लो और एक बटन दबा दो, उसके बाद तुम्हारे पास वो प्लेन आ जाएगी। चलो ठीक है, मुझे रिमोट मिल गया दोस्तों।
ओए मुन्ना वाह, अब दोस्तों को दिखा दे कि वो प्लेन कैसा है और बहुत तेज़ी से एयरपोर्ट के पास लेके आ।
हाँ आप लोग जानते हैं दोस्तों, एयरपोर्ट अभी काफ़ी आगे है, पता नहीं मैं उस सुपर प्लेन से कितनी जल्दी जाऊंगा।
और मैंने बस तू दो मिनट में पहुंच जाएगा।
अरे भैया जैक, आप मजाक कर रहे हैं क्या? अरे गजब यार दोस्तों, ऐसी प्लेन है ये।
अरे वाह भैया जैक, मैं भी सब देख रहा हूँ, आगे की जगह मुझे जाना चाहिए था, मैं भी ये प्लेन उड़ा पाता। और शिनचैन मुन्ना कोई बात नहीं, वैसे भी आगे मुन्ना ये प्लेन लेके एयरपोर्ट लेके आ जाएगा। उसके बाद हम लोग क्या करेंगे, बम्बल बी को बुलाएंगे, ऑप्टिमस प्राइम को बुलाएंगे। उन लोग के पास एक सुपर टैंक भी है, जब वो सब लोग लेके आ जाएंगे तो हम लोग के पास इस व्हीकल का कलेक्शन हो जाएगा। और उसके बाद हम लोग अगले एपिसोड में जाएंगे सायरन हेड के पास और पता कर लेंगे कि हमारा दोस्त गोल्डन ऑप्टिमस प्राइम कहाँ है। तुम मेरी बात समझ के?
अरे हाँ भैया जैक, आपका आइडिया मैं समझ चुका हूँ और लगता है दोस्तों को भी समझ में आ गया है। अब बताइए ये कितना तेज़ जा सकती है?
और मुन्ना आगे तुम्हें एक बटन दिखाई देगा, लेकिन तुम्हें एयरबेस के पहले आगे आना पड़ेगा।
चलिए ठीक है दोस्तों, आप लोग देख सकते हैं ना ये प्लेन को, इसमें तो गन भी लगी हुई है।
और मुन्ना तुम आगे आगे?
हाँ भैया जैक, अब उड़ाओ। अरे यार बहुत तेज़ चल रही है प्लेन यार दोस्तों। अब मुझे बस एक काम करना है, किसी तरह एयरपोर्ट पहुंचना है। आप लोग देख रहे हैं ना दोस्तों इस प्लेन की स्पीड को, अब आगे जाके देखिएगा मैं ये प्लेन कैसे नीचे करता हूँ। ज़रा देखिए तो स्पीड दोस्तों 200 के ऊपर चली गई है और 300 पहुँचने वाली है।
और मुन्ना आराम चला, तू बहुत तेज़ जा रहा है।
अरे कहाँ भैया जैक, आपने तो कहा था कि हम लोग दो मिनट में पहुँच जाएंगे, लेकिन मुझे लग रहा है दोस्तों बस एक मिनट में हम लोग एयरपोर्ट पहुँचने वाले हैं। और मना तो ये क्या कर रहा है, ये स्टंट ऐसे नहीं हो सकता। अरे क्यों नहीं भैया जैक, आप बस देखिएगा मैं ये प्लेन कैसे एयरपोर्ट पे लाता हूँ। और मना एयरपोर्ट तुम्हें दिखाई भी दे रहा है? अरे हाँ देखिए ना सामने दोस्तों, आपको भी दिखाई दे रहा होगा। बस मुझे जल्दी से वहाँ पे पहुँचना है। अरे यार आज तो सही में दोस्तों मज़ा आ गया। हम लोग के पास एक नई सुपर कार आई, उसके बाद हेलीकॉप्टर आया, उसके बाद क्या आया? और मना उसके बाद ये आर्मर आया। हाँ भैया जैक, फिर ये प्लेन आई। और मना अभी टैंक आना बाकी है। अरे हाँ दोस्तों, जब वो आ जाएगा तब आप लोग देखिएगा कितना अच्छा लगेगा। और मना आराम से आना, क्योंकि सामने से एक एरोप्लेन आ रही है। अरे क्या कहा भैया आपने, तो मैं रनवे पे कैसे जाऊंगा? और मना ये तो तुम्हें कुछ करना पड़ेगा। चलिए दोस्तों देखिए क्या हम लोग ये मिशन कर पाते हैं कि नहीं। अरे यार मैं नीचे तो उतर गया हूँ, लेकिन भैया जैक ने कहा रनवे पे कोई आ रहा है, अब क्या होने वाला है। और मना देख के, अरे ऑगी सही में देखो एक प्लेन आ रही है। अरे यार भैया जैक अब क्या होगा, मेरे पास एक सुपर प्लेन है, सामने से एक प्लेन आ रही है। अरे अब क्या करें? और मना देखो क्या हो रहा है। अरे भैया जैक रुकिए बस एक मिनट, ये हम बच गए यार दोस्तों। चलिए अब मैं काम करता हूँ, यहाँ पे उतर के ऑप्टिमस प्राइम और बम्बल बी का इंतज़ार करता हूँ और मैं आपसे मिलता हूँ एक अगले एपिसोड।